देश में जब भी चुनाव की बात सामने आती है तो सबसे पहले याद आती है फेरबदल की। जी हाँ, हर चुनाव में ये साफ तौर पर देखा जा सकता है कि सरकार के कई दिग्गज नेता अपनी पार्टी का साथ छोड़ दूसरी पार्टी का दामन थाम लेते हैं। बंगाल चुनाव में भी ऐसा होता हुआ नजर आया था, जब टीएमसी के कई दिग्गज नेता भाजपा का दामन थाम बैठे थे। और आज एक बार चर्चा है यूपी और पंजाब के विधानसभा चुनाव की, जो कि 2022 में होने वाले हैं। लेकिन अभी से ही फेरबदल और टेंशन का दौर शुरू हो गया है। आपको बता दें कि 9 जून को कांग्रेस के दिग्गज नेता जितिन प्रसाद ने कांग्रेस का दामन छोड़ भाजपा का दामन थाम लिया है। बता दें कि गांधी परिवार के करीब होते हुए भी जितिन प्रसाद ने ये कदम उठाया और भविष्य ना दिखते हुए का कारण बता भाजपा का हिस्सा बने। बताया ये भी जा रहा है कि जितिन प्रसाद पिछली बार हुए लोकसभा चुनाव में ही अपना मन भाजपा में जाने के लिए तैयार कर चुके थे, यानी कि कांग्रेस के साथ छोड़ने का सिलसिला बहुत पहले से ही सोचा जा चुका था। इस फेरबदल ने कांग्रेस की मुश्किलें उस समय बढ़ा दी जब पंजाब में सत्ता में होने के बावजूद भी सियासी गलियारों में सिद्धू और कप्तान की चर्चा जोरों शोरों से चल रही है। कमोवेश हर राज्य का यही हाल है, जहां कांग्रेस की सरकार है वहां आपस में मंत्रियों का तालमेल नहीं है। नवजोत सिंह सिद्धू और कप्तान अमरिंदर सिंह के बीच 36 का आंकड़ा है। सिद्धू चाहते हैं कि वह इस बार उप मुख्यमंत्री या पार्टी अध्यक्ष बने और कप्तान अमरिंदर सिंह ये बिल्कुल भी नहीं चाहते कि सिद्धू इनमें से कुछ बने। यानी कि अगर कांग्रेस द्वारा सिद्धू को वादा भी किया जाता है तो उसकी क्या गारंटी है कि वो पूरा हो, क्योंकि राजस्थान में अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच जब मन मुटाव देखा गया था तो उस समय भी सचिन पायलट से काफी वादे किए गए थे, लेकिन वह वादे अभी तक पूरे नहीं किए गए हैं और ना ही सचिन पायलट के सहयोगी मंत्रियों को सरकार में वापस लिया गया है। अब ऐसे में एक बार फिर राजस्थान से भी चिंगारी भड़कने की आशंका जताई जा रही है। यानी कि साफ है कि इसका सीधा फायदा भाजपा को मिल रहा है, लेकिन एक तरफ जहां भाजपा को फायदा है वहीं दूसरी ही ओर भाजपा को एक नुकसान भी है कि जब टिकट देने का वक्त आएगा तो वह किस सदस्य को टिकट देगी, उसको जो भाजपा में सालों से है या फिर उस सदस्य को जो दूसरी पार्टी का दामन छोड़ भाजपा में शामिल हुआ है। लेकिन कहते हैं ना कि जो अपनों का सगा नहीं हुआ वह दूसरों का कैसे होगा। लेकिन अब तो ये आने वाला वक्त ही बताएगा कि कांग्रेस और भाजपा को आने वाले चुनावों के लिए किन-किन मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। हमारी आज की वीडियो में बस इतना ही। ऐसी ताज़ा तमाम अपडेट्स और खबरों के लिए जुड़े रहे Punjab Kesari के साथ।